रमन है, 20 वर्षीय, कह रहे हैं कि इंटरनेट से एक बहुत लंबे समय तक मेरा कोई विशेष लगाव नहीं था। यूट्यूब भी मैंने तभी देखना शुरू किया जब आपको सुनने की आदत लगी। आपके कारण ही मैंने इंटरनेट पर ज़्यादा समय बिताना शुरू किया। पर अब ये हो गया है कि इंटरनेट पर मैं आता तो हूँ आपके वीडियो सुनने के लिए, पर आलतू फालतू अश्लील वीडियो मुझे खींच लेते हैं। एक दो बार तो आपको छोड़कर मैं उधर ही चला गया। मदद करें। रमन, जिधर को गए हो अब उधर तो चले ही गए ना, और कोई आखिरी बार नहीं चले गए हो। आइंदा भी जब आओगे यूट्यूब पर तो कुछ तो इंटरनेट का चरित्र ऐसा है और कुछ तुम्हारी उम्र ऐसी है कि तुमको ये अश्लील वीडियो, पॉर्न इत्यादि आकर्षित करेंगे ही। तुम्हें कोई आकर्षण ना हो रहा होता इन चीज़ों का, भली बात होती। मैं कहता कि काश ऐसा हो कि तुम्हारा बोध वीडियोस में मन लगा हुआ है, वहीं लगा रहे, लेकिन तुम्हारे साथ अब प्रकृति ने, माया ने एक खेल खेलना शुरू ही कर दिया है। तुम मेरी बात सुन रहे होते हो, शायद किसी दूसरे ब्राउज़र में या किसी दूसरे टैब में कोई दूसरी चीज़ होती है जो शुरू हो जाती है, तुम लगा देते हो, चलने लगती है और फिर तुम उधर को आकर्षित हो जाते हो।
इस आकर्षण को शायद रोका नहीं जा सकता। जिन्होंने इससे लड़ने की कोशिश करी है, मुंह की खाई है। तो तुम एक काम करो, जब तुमको ऐसी चीज़ें खींचें तो उनकी ओर चले ही जाओ, पर मुझे साथ लेकर जाओ उनकी तरफ, क्योंकि तुम्हारे ही कथन अनुसार आए तो मेरे लिए थे ना इंटरनेट पर। यूट्यूब तुमने मेरे लिए खोला था, फिर कहीं और को जा रहे हो, तो जहाँ को भी जा रहे हो जाओ, मुझे साथ लेकर के। मुझे साथ लेकर के माने क्या? मेरी बात को साथ लेकर के। मैं अगर तुम्हें होश तक लाता हूँ तो होश को साथ लेकर के, उसी होश के साथ उन सब वीडियोस को और वेबसाइट्स को देखो जो तुमको शारीरिक तौर पर बड़ा आकर्षित करते हैं। अच्छे से ही देख लो, पूरी तरह से देख लो, साफ पूछो अपने आप से, ये क्या दिखाया जा रहा है मुझे, ये लोग कौन है। ये तो बात छोड़ो कि वो वीडियो जो तुम देखने गए अश्लील पॉर्न का, मान लो वो 20 मिनट का है। ये तो छोड़ो कि 20 मिनट का वीडियो था और तुम शर्म के मारे बस 3 मिनट देख करके आ गए। मैं कह रहा हूँ अगर वो वीडियो 20 मिनट का है तो तुम उसमें 4 घंटे का वीडियो देख लो। यही होश की निशानी है। तुम वो भी देख लो जो तुम्हें दिखाया नहीं जा रहा, तुम वो भी देख लो जो तुमसे छुपाया जा रहा है। 20 ही मिनट का वीडियो दिखाया गया है ना तुमको, उसके पीछे की फुटेज कई घंटों की है, और जो तुमसे छुपा दिया गया है वो कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है बनिस्बत उसके जो तुम्हें प्रदर्शित किया गया है, दिखाया गया है। वो जो उसमें तुम्हें आदमी औरत दिख रहे हैं वो इंसान है, तुम्हें दिखाया नहीं जा रहा, पर तुम देखो कि कैसे वो सारी कहानी पूरा हो जाने के बाद उन दोनों को भुगतान किया जा रहा है, पैसे दिए जा रहे हैं।
तुम देखो कि कैमरे के सामने तो उन्होंने बड़ी तुम्हें जिस्मानी गर्मी दिखा दी, और उसके थोड़ी देर बाद दोनों अपने अपने रास्ते चल दिए, अपने अपने पैसे लेकर के। और तुम 4 ही घंटे क्यों देख रहे हो? तुम 4 साल देख लो ना, तुम 14 साल क्यों नहीं देख लेते? पुरुष हो तुम, तो जिन अश्लील वीडियोस की तुम बात यहाँ कर रहे हो उसमें शायद स्त्रियों को ही देखने जाते होगे। कोई लड़की है तुम्हारे सामने उस वीडियो में, वो 20 साल की है मान लो। तुम 15 साल लंबा वीडियो देख लो ना, तुम 15 साल पीछे चले जाओ। वो जो लड़की है जिसको देख करके अभी तुम में इतनी कामोत्तेजना बहक रही है, वो लड़की अभी वीडियो की शुरुआत में 3 साल की थी, 5 साल की थी। लंबा वीडियो देख रहे हो अब तुम, 15 साल लंबा। 3 साल की थी, 5 साल की थी। तुम्हारे घर में भी कोई बच्ची होगी 3 साल की, 5 साल की, तुम्हें शायद मामा बोलती होगी या चाचा बोलती होगी। तुम्हारे पड़ोस में कोई होगी लड़की छोटी, तुम्हें भैया या अंकल बोलती होगी, बोलती होगी कि वो वहाँ झाड़ी में गेंद चली गई है, ले आ दीजिए। और तुम हंसते हुए ले आके गेंद उसके हाथ में रख देते होगे, प्यार से उसके सर पे ऐसे बालों में हाथ फेर देते होगे। ये जो सामने पॉर्न में लड़की है जो अभी तुम्हें सिर्फ और सिर्फ एक जवान औरत ऐसी दिखाई दे रही है, ये भी तो छोटी बच्ची ही थी अभी, बस कल ही। समय क्या है, एक पल कहो या 15 साल कहो, ये तो नापने की इकाई की बात है। कैसे नाप रहे हो? अपने बचपन की तस्वीर देखी है ना तुमने? और तुम्हारे नात रिश्तेदार भी होंगे, तुम्हारे भाई बहन भी होंगे, उनके भी बचपन की तस्वीर देखते होगे। देखो कैसे होते हैं हम बचपन में, 3 साल के, 5 साल के, और फिर हम कैसे हो जाते हैं 20 साल के, 25 साल के। वैसे ही उस फ्रेम में तुम्हें जो खेल दिखाई दे रहा है सेक्स का, उसमें जो खिलाड़ी हैं वो भी थे छोटे से। लंबा वीडियो देख रहे हो ना पूरा, ये तो साजिश है जो 2 मिनट, 5 मिनट या 20 मिनट के वीडियो दिखा दिए जाते हैं। इनमें दिखाया थोड़ी कुछ जाता है, इनमें तो छुपाया जाता है। तुम पूरा देखो। तो 3 साल की थी, और 3 साल की तो किसी लड़की ने ये सोचा नहीं होता है कि वो एक दिन रोटी ही खाएगी अपने जिस्म को बेच करके। मुझे मालूम है बहुत देश हैं जहाँ पर पोर्नोग्राफी को एडल्ट एंटरटेनमेंट कह करके विधिवत इंडस्ट्री का दर्जा दिया हुआ है, और वो लोग इसको किसी भी तरह का एक्सप्लॉयटेशन भी मानते नहीं। वो कहते हैं कि सबका हक है, सबका अपना अपना चुनाव है, जो जिस तरीके से आजीविका चलाना चाहता है चलाए। कोई अगर यही करके पैसे कमाना चाहता है, पेट पालना चाहता है, तो उसे पूरी आज़ादी है। कई देशों में ऐसा चलता है, चलता होगा, लेकिन फिर भी तुम सोचो, 3 साल की किसी लड़की ने ये नहीं सोचा होता है कि वो ऐसे अपनी ज़िंदगी चलाएगी। कैसे हो गया ये? क्या आया होगा उसकी ज़िंदगी में, कैसे मोड़, कैसी घटनाएं। अभी तो स्क्रीन पर वो तुम्हारे सामने बस रति रानी बनी बैठी है, अभी तो पैसे ले रही है बस तुमको लुभाने के। पर शूटिंग ख़त्म हो जाएगी ना अभी। शूटिंग ख़त्म होने के बाद वो कोशिश नहीं कर रही है तुमको लुभाने की। अब वो लड़की है और उसका अपना निजी संसार है, उस संसार को भी देखो, वीडियो को लंबा चलने दो, स्टॉप बटन दबने ही ना पाए। और तुम देखोगे कितने तरीके किए जाते होंगे सिर्फ उस वीडियो को ऐसा तैयार करने में कि तुम पर वासना का पूरा खुमार चढ़ जाए, कि तुम एकदम गर्म हो जाओ। और जो लोग ये कर रहे हैं तुम्हें गर्म करने का आयोजन, वो भली भांति जानते हैं कि तुम्हारे बटन कहाँ हैं, कहाँ किस बटन को दबाया जाए तो शरीर में ऊष्मा का संचार होने लगता है। उन्हें भली भांति पता है तुम्हारा टेम्परेचर कैसे बढ़ा देना है।
देखो ना इस बात को कि वो हंस रहे हैं, उन्होंने वीडियो में कोई शॉट डाला है या कोई इफ़ेक्ट डाला है या कहीं एडिटिंग करी है और ये करके वो हंस रहे हैं तुम्हारे ऊपर। वो कह रहे हैं देखो हमने अब ऐसा कर दिया है कि जो इसको देखेगा उसी के बटन दब जाएंगे, वही गर्म हो जाएगा। और तुम गर्म हो गए, तुमने उनकी बात को सही ठहरा दिया, तुमने दिखा दिया कि अगर वो तुम्हें मजाक के तौर पे ले रहे थे तो तुम मजाक के तौर पर ही लिए जाने काबिल हो। बात आ रही है समझ में? बहुत कुछ है जो देखा जा सकता है, वो सब कुछ तो ज़रूरी भी नहीं है कि मैं अभी तुमसे इस मंच से कहूँ। अगर इतने समझदार हो तुम कि इस मुद्दे को लेकर के मुझे सवाल भेज सकते हो, तो इतनी भी समझदारी तुम में ज़रूर है कि तुम खुद ही देख लो कि अगर उस 15-20 मिनट के वीडियो को तुम लंबा करते जाओगे दोनों तरफ से, अतीत की तरफ से भी और भविष्य की तरफ से भी, तो तुम्हें क्या क्या नहीं दिखाई पड़ जाएगा। और उस पूरे वीडियो में तुम्हें जो दिखाई देगा वो कामोत्तेजक नहीं होगा। कामोत्तेजक तो बस वो 15-20 मिनट है। तो अगर तुम्हें मुक्ति पानी है तो पूरी चीज़ देखो। इसीलिए सत्य को मुक्ति कहा गया है और सत्य को ही पूर्णता भी कहा गया है। माने पूर्णता में मुक्ति है, माने अधूरेपन में ही बंधन है। जो भी चीज़ तुम्हें फंसा रही हो वो ज़रूर तुम्हें आधी दिख रही है, तभी तुम्हें फंसा पा रही है, अधूरेपन में ही बंधन है। जो भी चीज़ तुम्हें पूरी दिख गई अब वो तुम्हें बंधन में नहीं रख सकती। पूरेपन में, पूर्णता में तो मुक्ति है, आज़ादी है। जिस भी चीज़ को पूरा देख लोगे उससे आज़ाद हो जाओगे। उस पॉर्न वीडियो को भी पूरा देख लो, उससे आज़ाद हो जाओगे। पूरा देखने का मतलब समझ गए हो ना? पूरा देखने का मतलब ये नहीं कि 10-12 वीडियो देख डाले। पूरा देखने का मतलब है वीडियो जहाँ शुरू हो रहा है उसके पीछे से देख लिया, और वीडियो जहाँ ख़त्म हो रहा है उसके बहुत बहुत आगे तक देख लिया। पूरा देखने का मतलब है वही नहीं देखा जो कैमरे के आगे हो रहा है, उनको भी देख लिया जो कैमरे के पीछे खड़े हैं। पूरा देखने का मतलब है उनको ही नहीं देख लिया जो उस वीडियो में अभिनय कर रहे हैं, उनको भी देख लिया जो उस वीडियो के अभिनेताओं से अभिनय करवा रहे हैं, सबको देख लिया।
फिर मुक्त हो जाओगे।